जबकि आपको पता है पिछले दो तीन सालों से कोरोना की वजह से ये सितंबर में करीब हो रहा था, तो हमें अब कम टाइम मिलेगा। यहाँ स्ट्रेटेजी मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपनी Self Study को अच्छी तरह से करें ताकि आपके मार्क्स बहुत अच्छे आ जाएं। हाँ बच्चों, नया साल बहुत बहुत मुबारक हो आपको। साथ में आपको ये पता है कि NEET के एग्ज़ाम की डेट आ चुकी है और जितना भी टाइम है उस टाइम का हमें प्रॉपर यूज़ करना है और अपने आप के अपने सब्जेक्ट को मजबूत करना है। तो यहाँ एक तो आपको ध्यान रखना है कि give equal emphasis to all subjects. हमें, हमारे पास चार सब्जेक्ट्स हैं, बायोलॉजी को मैं दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूँ, तो चार सब्जेक्ट हैं, चारों सब्जेक्ट को बराबर टाइम देना है। ये ज़रूर हो सकता है कि कभी आप कुछ किसी को कम टाइम दे दें, किसी को ज़्यादा टाइम दे दें, थोड़ा बहुत, लेकिन रोज़ चारों सब्जेक्ट पढ़ना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, एक सब्जेक्ट की वजह से दूसरा सब्जेक्ट डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। अब बात आती है कि जो टाइम पीरियड है आपका, जैसे मान के चलें कि दो घंटे का टाइम है, तो उसमें आपको क्या करना है, दो पार्ट में डिवाइड करना है उस सब्जेक्ट के टाइम को। पहला क्लासरूम टॉपिक पढ़ना है, घर जाके क्लास में जो टीचर ने बताया है, और फिर सेकंड पार्ट में रिवीजन करना है आपको जो पहले पढ़ा दिया है। रिवीजन जो है ये according to self self made schedule के अकॉर्डिंग हो सकता है, और नहीं तो हमारा जो टेस्ट सीरीज चलती है उसके अकॉर्डिंग आप अपना रिवीजन का शेड्यूल बना लीजिए। तो ये रिवीजन भी रोज चलेगा और क्लासरूम का भी रोज पढ़ना है। जिस दिन क्लास नहीं लग रही है उस दिन केवल रिवीजन चलेगा। तो रिवीजन रोज करने से आपका जो टॉपिक है और भी मजबूत हो जाएगा। यहाँ हम सिलेबस एक बार करवाएंगे ऑर्गेनाइजेशन में, अपने इंस्टीट्यूट में, और आप रिवीजन कर, करते करते कई बार रिवाइज कर चुके होंगे, दो बार तीन बार, कई बार रिवीजन हो जाता है। तो ये आपको दो बातें बताई मैंने, give equal emphasis to all subjects and divide divide times of every subject into two parts, classroom topic और रिवीजन। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे जो बचा हुआ हमारा टाइम है 120 दिन और 6 दिन, 120 दिन कैसे हुए, चार महीने हो गए, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल और मई के बाकी 6 दिन, तो हमारे पास करीब इतने दिन हैं। तो इन दिनों का प्रॉपर यूज करना है, टेक्निकली हमें यूज करना है ताकि जरा भी कमी नहीं रहे। अब आपको क्या करना है, इसमें तीन सेक्शंस में पूरे टाइम को डिवाइड करना है। पहला सेक्शन 60 डेज का, दूसरा सेक्शन 60 डेज का, तीसरा सेक्शन 6 डेज का।
थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है आपके अकॉर्डिंग। क्लियर? तो अब इस पहले सेक्शन में क्या करना है आपको, 60 days will be divided according to numbers of chapters. दूसरे में भी यही करना है। तो आपके जैसे मैं बॉटनी का बताऊं, बॉटनी में 20-22 के करीब चैप्टर्स हैं, तो मान के चलें जैसे 20 चैप्टर्स हैं तो हर, हर चैप्टर में आपका 3 दिन के लगभग लग रहा है, और कुछ चैप्टर्स आसान है तो वो उनमें 2 दिन एक दिन में भी पूरा हो सकता है। तो एवरेज मान के चलें 3 दिन में एक चैप्टर करना है, तो 60 दिन में हमारा सिलेबस पूरा हो जाएगा। और उस दौरान आपको क्या करना है, शॉर्ट नोट्स भी बनाने हैं। तो पहले सेगमेंट में जो शॉर्ट नोट्स का पहला सेट बन जाएगा। क्लियर? अब इसी तरह से आपको क्या करना है, सेकंड सेगमेंट ऑफ 60 डेज में बिल्कुल पहले वाले की तरह से करना है, वही अकॉर्डिंग टू चैप्टर डिवाइड कीजिए और आप उसको, अ, पूरा सिलेबस रिवाइज कीजिए और इसको फिर शॉर्ट नोट्स भी बनाने हैं। अच्छा, अब ये जो second set of short notes बनेगा ये पहले वाले शॉर्ट नोट्स से और भी छोटा बनेगा, और भी कम पेजेस में और भी कम मैटर में ये आएगा। क्लियर? तो ये आपने सेकंड 60 डेज में पूरा कर लिया, यानी जनवरी फरवरी में पहला सेगमेंट किया, मार्च अप्रैल में दूसरा सेगमेंट किया आपने, और आपने सेकंड सेट ऑफ नोट्स आपके हाथ में है, यानी बड़े-बड़े जो रजिस्टर आपने बनाए थे और कुछ पेजेस में वो रजिस्टर आ गए, कुछ पेजेस में वो आपका सब्जेक्ट का मैटर आ गया। क्लियर? अब आपको क्या करना है, बाकी जो आपका मई के 5-6 दिन जो बचे हैं उसमें क्या करना है, जो सेकंड सेट बनाया है आपने, इस सेट की वजह से, इस सेट की हेल्प से आपको क्या करना है, पूरा रैपिड स्पीडली सिलेबस को रिवाइज कर देना है। और जब आप इसकी तैयारी के साथ जाएंगे एग्जाम देने, तो आप, आप फुल ऑफ कॉन्फिडेंस के साथ जाएंगे, क्योंकि आप पूरा सिलेबस इन 5-6 दिनों में देख चुके हैं। और जब आप फुल ऑफ कॉन्फिडेंस के साथ देने जाएंगे तो आपका दिमाग बहुत अच्छी तरह काम करेगा और पेपर बहुत बेहतरीन तरह से करेंगे आप। और यकीन मानिएगा, ये जब आप करेंगे, इस तरह से करेंगे, तो आपकी जो मेरिट में आपकी बेहतरीन पोजीशन आएगी। तो इस तरह से आपका जो मेडिकल कॉलेज, जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जो हमारी तमन्ना रहती है, वो सर्टेन है, श्योर है आपके लिए। तो बस इसी तरह से आप अपनी Self Study की स्ट्रेटेजी बनाइए और सिलेक्शन पक्का कर लीजिए अपना।